जब अट्ठारह के थे तब लगता था कि अपना टाइम आएगा। तीस साल के थे तब भी लगता था कि अपना टाइम आएगा। चालीस साल के हुए तो तब भी एक आस बची थी कि बच्चे बड़े हो जाएं, फिर अपना टाइम आएगा। पचास के भी हो गए, बच्चे भी बड़े हो गए, बच्चों की शादी भी हो गई और वो सब अपने पैरों पर खड़े भी हो गए। सोचा था थोड़ा घूमेंगे फिरेंगे, अपनी पसंद का खाएंगे और अच्छे कपड़े पहनेंगे, मगर अपना टाइम आया ही नहीं। जमा पूंजी बच्चों की पढ़ाई और शादी में लग गई। बच्चों से कुछ मांगने की हिम्मत ही नहीं होती क्योंकि बच्चे भी संघर्ष कर रहे होते हैं अपना टाइम लाने के लिए। फिर एक दिन भगवान के घर जाने का टाइम आ जाता है, लेकिन अपना टाइम नहीं आता है। इसलिए जो चल रहा है उसी में अपना टाइम निकाल लीजिएगा, थोड़ा बेवजह भी मुस्कुरा लीजिएगा, वरना सारे अरमान धरे के धरे रह जाएंगे। ना घुटने साथ देंगे, ना शरीर, ना कोई इच्छा बचेगी, ना कोई उम्मीद। इसलिए थोड़ा जी लीजिए। पोस्ट अच्छी लगे तो लाइक शेयर कर दीजिएगा।